हाला ओर इवन आयाटियन ट्रेडर फेमेली में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ओप्सन ट्रेडिंग से जुड़े अभी सरकार ने और सेबी या एनसी ने जितने भी फैसले लिये हैं और कितने ते सवाल निकल के सामन कर दीजे तो बढ़ते हैं आगे और यहां पर मैं आपको एक और चीज कहना चाहूंगा कि हमारा जो कैलकुलेटर है जिसके उपर आप काम कर सकते हो जिस कैलकुलेटर की लोग है वो तीन से पांच अजार रुपए मन्तली चार्जेज करते हैं वो मैं बिल्कुल फ्री में करवाने वाला हूं यह कैलकुलेटर है वो आपको कैसे फ्री में मिलेगा वीडियो के अंदर ही मैं बताने वाला हूं तो वीडियो को पूरा देखेगा और वीडियो के लास्ट में भी मैं आपको जो चीजे हैं कि कैसे को बताऊंगा तो चलते हैं वीडियो के अंदर तो अ charges के अंदर कोई भी changes नहीं किया गया है clear चीज है फिर आप option trading के अंदर काम करते थे जिसे index futures है और index options के अंदर काम करते थे तो index future के अंदर जहां पे जो security transaction charge था 0.01% उसको बढ़ा करके 0.0125% कर दिया यानि एक करोड के सोधे पर आपका security transaction charge पहले 1000 रुपए लगता था अब 1250 जादा लगेगा index option के उपर option यानि की option trading करते हो तो उसके अंदर पहले 5000 रुपए लगता था एक करोड के transaction पे ठीक है यानि की 0.05% लगता था अब उसको clear कर दिया है कि अब आपके 1250 रुपए ज्यादा लगेंगे यानि 6250 रुपए लगेंगे अब option trading की जो option trading है उसके अं दूसरी चीज चलते हैं कि आपके उपर penalty कब लगेगी तो यह जो slide है वो आपके उपर penalty की नहीं है यह slide है वो broker के उपर penalty की है आपके उपर penalty कब लगेगी वो next slide में बताता हूं तो यहां पे जैसे आपके पास जितने भी broker होंगे उन पे यह penalty लग सकती है और यह कैसे लग स साथ साथ में जो broker है वो आपको buying का सोधा डानने से पहले ही आपको कितने brokerage लगेगा, कितने other charges यानि GST कितना लगेगा, security transaction charge कितना लगेगा, सारी चीजों को एक साथ करके यहां पे दिखा देगा कि इतना आपके charges लगने वाले हैं, brokerage इतना लगने वाला है और other broker है, इस चीज को सुधारता नहीं है, साथ दिन के अंदर की, यहां पे सोधे डालने से पहले ही आपको सारी चीजे पता लग जाएं कि कितना brokerage लगने वाला है, कितना अधर चार्जे लगने वाले हैं, वो नहीं सुधारता है, तो उसके साथ दिन बाद में जो नए डिमेट अकाउंट ओपन करते हैं, वो सब चीजे बंद कर दी जाएंगी, तो broker के उपर penalty के यह slide है, ठीक है, आप जो next slide है, यह है आपके उपर penalty का, एक do not exercise, एक option होता था D&E, ठीक है, उसको बंद कर दिया गया है, यह क्या होता था इसमें होता था, कि माल लो की आपने कोई सोधा बाई किया, या सेल किया, सोधे का मतलब यहाँ पे सिफो सिफ आपको मैं बता दिता हूं कि option trading के अंदर है, और option trading में भी यह जो चीज है, वो in the money, ITM से related है, आपको in the money option के अंदर खाम कर रहे हो, तो यह related है, अब क्या होगा देखो, माल लो कि आपने कोई भी option buy किया, और वो in the money हो गया, ठीक है, ITM हो गया, ठीक है, अब आप क्या करते थे कि expiry है, आपको पता है कि आज माल लो expiry है, तो आप उसको छोड़ देते थे कि मेरा सोदा है, वो in the money है, वो अपने आप broker settle कर देगा, तो मैं इसको क्यो बेचू, अब यह इस बद हो गई है, अगर आपका सोदा in the money है, तो आपको बेचना पड़ेगा, उसको खुद से, खुद से बेचना पड़ेगा, आप do not exercise नहीं कर सकते, यानि कि आपको खुद से बेचना पड़ेगा, अगर नहीं बेचते हो, तो वो एक तरीके से आपका सोदा है, वो पहले broker settle कर देता था, अब वो broker नहीं settle करेगा, वो एक तरीके से auction में ही चला जाएगा, और वहाँ पे आपका सोदा है, वो higher price पे आपका सोदा, वो settle होगा, और आपके penalty भी लगने वाली है, तो ये चीज आपको आपने buy कर रखी option, तो भी आपको बेचना चाहिए, और आपने sell किये है, तो भी आपको settle करना ही चाहिए, आपको खुद को याँ पे बेचना या sell करने का काम करना होगा, आपकी position को zero करके जाने का जिम्मेदारी आपकी है, ये चीज आप ध्धान रखिएगा, ये ही चीज है इसके अंदर, और कुछ ज्यादा चीजों के अंदर आपको involve नहीं होना है, सीधे सीधे सब्दों में, कि आप expiry का wait नहीं करना है, कि अपने आप broker set कर देगा, नहीं, आपने buy किया है, तो आप उसको execute करके zero करके जाओ, आपने sell किया है, तो buy करके उसको zero करके जाओ, position को zero करने की जिम्मेदारी आपके होगी, 30 मार्च से ये rule लाग हो जाएगा, अगर नहीं करते हो, तो आपके, यहाँ पे बहुत ज़्यादा उपर, वो higher price पे, जैसे मालो आपने buy किया हुआ है, कोई option, तो उसके के लिए आपको low price पे भी कर सकते हैं, और high price पे भी कर सकते हैं, क्योंकि वो auction के जैसे ही चला जाएगा, आपके penalty भी लग जाएगी, तो यह चीज आपके हो गई कि आपको option trading में क्या सावधा नहीं रखनी है, 30 मार्च से, और यह सब index हो, चाहे option हो, सब के उपर लागू है, इन दमनी के उपर लागू है, यह चीज क्लियर कर देता हूँ, चोथी चीज है, यह DNA, do not exercise तो खतम हो रही है, net settlement सुरू हो रहा है, net settlement क्या है देखो, और यह मार्च 2023 की expiry, यानि मार्च से ही जो सुरू होने वाली expiry, उसके उपर से ही लागू हो जाएगी है, अब इसमें क option का अलग-अलग settlement होता था, और फिर यहां पे net दिखाता था आपको, अब क्या होगा, कि यहां पे equity और जो future है, उसको एक ही कर दिया जाएगा आपके, और यहां पे दोनों अलग-अलग segment नहीं होंगे, इस से क्या होगा, कि मानलो, आपने कोई भी position FNO में लेके गए हो, ठ यहां पे आपकी 33% margin है, वो कम हो सकता है, क्योंकि equity के अंदर shares या holding पड़ी होंगी, उनको भी वो margin के जैसे मान लेंगे, सिर्फ मानेंगे वो, ठीक है, तो यहां पे requirement कम हो जाएगी, आपकी वो बार-बार margin को लाती थी, कि broker बोलता था कि आपका shortfall margin हो रहा है, तो उसको थ कुछे change नहीं होगा, taxes उतने ही लगेंगे, charges उतने ही लगेंगे, खुस्त होने की जरूत नहीं है, margin थोड़ा सा कम हो जाएगा, कोई ज्यादा benefit की चीज नहीं है अपने लिए, अब मैं यहां पे आपको बताता हूँ कि mutual fund से भी related एक चीज आईती, कि debt mutual fund है, जो 8 लाग करो आपका mutual fund ने 30% का return दिया, ठीक है, और 3 साल का meaning हो गया कि आपकी 1 साल, 2 साल और 3 साल, आपकी 5-5% की inflation चल रही है, तो आपके 15% ही आपको, यानि कि ये 15% हुआ, inflation कितनी होगी, आप 30% return ले रहे हो, और 15% आपका inflation से खतम हो रहा है, वहां से, तो आपको net बचत कितनी हुई, 15% ही हुई न, तो आपको सिर्म 15% ही आपको return मिला है एक तरीक से, तो उस 15% पे ही tax देना होता था, लेकिन अब अगर मानलो की 15% पे tax देते थे, तो वो 20% tax देते थे, और without indexation लेते थे, तो आपको 10% tax देना होता था, अब ये indexation का खतम कर दिया मामला कि आपको exactly जितना return मि कौन कौन सी चीज़ों पर penalty लगने वाली है, कैसे charges increase हो गए है, सारी चीज़े मैंने clear कर दी है, अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि ये जो slide है कि आप ये calculator कैसे ले सकते हो, ठीक है, एक तो मैं इसका वीडियो बनाऊगा कि ये calculator कैसे use करोगे आप, ठीक है, तो वो म मेरे चैनल को subscribe करना है और comment करना है वीडियो के अंदर, उसका screenshot इस WhatsApp नमबर पे भेजोगे आप, तो मैं उसको match करूँगा कि आपने subscribe कर लिया है, फिर आपकी email ID को unique ID एक तरीके से मैं यहाँ पे allocate कर दूँगा, और ये calculator फिर आप access कर पाओगे, यहाँ पे मैं इस calculator का link send करू करोगे, क्योंकि वो ही आपकी एक तरीके से password होगी, उसी email ID से login करोगे, तो ही यह calculator open होगा, तो इसके बाद में आप इसको use कर पाओगे, तो यह मैं अभी आप भेज दोगे, तो मैं अभी आपको provide नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे पास नहीं टेलिग्राम चैनल भी नहीं है और यह मैं इसको बनाओंगा, और कम से कम मुझे यह 7 दिन लग जाएगे इसके अंदर, तो फिर मैं आपको यह कर दूँगा, और वहाँ पे बहुत सारे लोग भी आ रहे हैं, उनका अलग-अलग भी है, मैसेज आ रहे हैं, तो सबको एक साथ करना इतना possible नहीं है, तो अब मैं थोड़ा सा एक बार रेटा ही कटा कर लेता हूँ, और फिर इसको मैं आपको प्रुवाइड कर दूँगा, आपको 100% शोर करता हूँ कि यह मिलने वाला है, और विदिन 7 डेज आपको मिल जाएगा यह, इसका एक्सिस, तो और भी भहुत सारी चीज़े हैं, आपको धीर आपको मिलने वाला ही।